हलो दोस्तो मेरा नाम है दीपक शर्म और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल अपने स्टाइल में तोड़ा कन्फ्यूज हाँ? जी हाँ हमारे चैनल का नाम ही है अपने स्टाइल में तो आज हम अन्बॉक्सिंग करेंगे Galaxy Tab S7 Plus का और उसके साथ हमने मंगाया है उसका कीबोर्ड कवर और 45W का चार्जर तो चलिए पहले अन्बॉक्सिंग करते हैं तीनों की और उसके बाद बताते हैं आपको उसके फीचर्स और कुछ फंक्शन्स के बारे में और एक बादों मैं आपको और बताना चाहता हूं कि मेरे पास S21 Ultra का 25W का चार्जर भी है और Tab S7 Plus के साथ हमको 15W का चार्जर मिलता है तो हमारे पास अभी अवेलबल तीनों चार्जर है 15W का 25W का और 45W का तो मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि तीनों चार्जर इस Tab को चार्ज करने के लिए 10,090 mAh की बैटरी को चार्ज करने के लिए कितना टाइम लेते हैं और क्या आपको 45W का चार्जर लेना चाहिए इसके साथ या नहीं लेना चाहिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आई दोस्ते तो हमारे पास हैं तीनों के बॉक्स पैक ये है टैब S7 प्लस का बॉक्स पैक ये है इसका कीबूर्ड कवर और ये है हमारे पास 45W का ट्रैवल एडेप्टर तो अभी चलिए हम इन दोनों को side में रखते हैं और unbox करते हैं tab S7 plus को सबसे उपर हमको रखाओ मिलता है tab रखते हैं इसको side में देखते हैं box में हमको और क्या क्या चीज़े मिलती है इसमें हमको कुछ paperwork मिल जाता है यहाँ पे seem ejection tool मिलता है आपको देखने को documentation में हमको मिलता है quick start guide और एक warranty card रखते हैं side में यह मिल जाता है हमको यह मिल जाता है हमको 15 watt का travel adapter जो box के अंदर यह आपको मिलता है रखते हैं side में यह मिल जाता है हमको stylus जिससे आप drawing, sketch या note ले सकते हैं रखते हैं side में इसको भी और यह हमको मिल जाती है एक cable USB A to USB C USB type C तो अभी के लिए हम सब चीज़ों को side में रखते हैं और यह रहा finally tab तो चलिए इसको open करते हैं वाव कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है tab front में आपको 8 Megapixel का selfie camera मिल जाता देखने को यहां side में देखते हैं तो आपको दो magnetic connector मिल जाते हैं विद उसका connecting pin के साथ इधर side में चल के देखते हैं तो आपको दो speaker grid मिलते हैं और बीच में मिलता है एक USB Type-C port charging के लिए यहां side में आपको मिल जाता है SIM tray और एक microphone यह आपको एक volume रॉप कर देखने को मिल जाता हैं यहां पर और power on off button इधर की side में आपको मिलता है speaker grid इधर भी speaker grid और एक microphone और back में आपको देखने को मिल जाता है यह जो आप जो line देख रहे हैं यह है जिसमें आप यहां पर इस तरीके से इसको pen को charging के लिए लगा सकते हैं इस तरह से यह देखें इस तरह से stick हो जाता है और यह आपको यहां पर dual camera देखने को मिल जाता है जो कि एक camera आपको इसमें मिलता है 13 Megapixel का और दूसरा आपको मिल जाता है यहां पर 5 Megapixel का camera तो चलिए अब इसका keyboard cover भी unpack कर लेते हैं जरा कुछ ऐसा दिखने को मिल जाता है हमको इसका keyboard cover यह इसका back panel मिल जाता है यहां पर कुछ documentation और यह रहा इसका keyboard रखते हैं इसको भी side में and last but not the least इसको भी unpack कर लेते हैं इसका 45 watt का charger वोग इस हुज तो कुछ ऐसा दिखता है 45 watt का charger आप size difference देख सकते हैं 15 water 45 watt में देखते हैं box में हमको क्या cable भी मिलती है yes we also got the cable और यह cable जो आपको मिलती है देखने को यह मिल जाती है USB type C to type C यह देखिए और यह दोस्तर तो हमने इसको पूरा setup कर लिया है और keyboard cover pen सब इस पे सेट कर लिया है हमने तो आपको दिखा देता हूं कैसा दिखता है यह तो इस तरह से यहाँ पे आपको सबसे पहले तो यह back cover है जिसमें आपको यह groove मिल जाता है जिसमें आप पैन स्टिक करके रख सकते हैं और यह भी magnetic हैं दूसरा आपको जब आप इसको open करते ह इस तरह से open हो जाता है और यह आपको इस तरह से उठाना पड़ेगा और ऐसे उठा के यह इस तरीके से set हो जाता है तो सबसे पहले हम इसके hardware के बारे में अगर बात करें तो हमको इसमें मिल जाता है snapdragon का 865 plus processor जो की एक octa core processor है और इसके display के बारे में अगर हम बात करें तो काफी अच्छा display है इसमें हमको मिल जाता है super amoled display जो की मिलता है हमको 12.4 inches में अब अगर इसके software के बारे में बात करें तो आपको इसमें samsung का one ui version 3.1 मिल जाता है आपको देखने के लिए और android का version 11 आपको देखने के लिए मिल जाता है इसमें अब अगर इसके memory के बारे में बात करें तो आपको इसमें मिल जाती है 6 GB की RAM और 128 GB का internal storage आप इसको external memory card से extend कर सकते हैं और यह support करता है around 1 TB अब जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि यह LTE variant है तो इसमें आपको SIM डालने का option भी मिल जाता है SIM tray आती है इसमें और वो सिर्फ 4G तक ही support करता है मतलब इसका network 4G तक ही support करता है इसमें 5G का option आपको नहीं मिलता है connectivity के बारे में बात करें तो आपको इसमें देखने को मिल जाता है Bluetooth का version 5.0 और दोस्तों दो चलिए इसको आप keyboard के साथ attach करते हैं और देखते हैं आगे के features keyboard से हमको features access करने को मिल जाते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहाँ पर आपको मिल जाते है चलिए इसको connect करके देखते हैं और इस तरह से easily यह connect हो जाता है और जैसे कि आप देख पा रहे हैं जैसी हमने keyboard को connect किया यह automatically Samsung desk mode में चला जाता है यह settings से आप change भी कर सकते हैं इसको अगर आप चाहते हैं कि keyboard आप जब connect कर रहे है तो यह tab mode में रहे और you can use this key जहां पर mention है DEX तो जब आप यह key press करेंगे तब यह desk mode में जाएगा अभी मैंने जो setting करके रखी हुई है इसकी वह ऐसी setting है जैसी मैं keyboard से attach करूँगा इसको तो automatically यह Samsung DEX mode में चला जाएगा तो let me just set this up real quick ताकि हम आपको तरह सई से बता सकें कि क्या क्या आपको इसमें मिलता है तो दोस्तों keyboard में सबसे उपर हमको मिल जाता है कुछ function keys देखने के लिए उसके बाद हमको मिलता है क्यूवर्टी keypad और एक sufficient size में आपको एक multi gesture mousepad मिल जाता ह हाला कि हम आपके लिए एक in-depth review लेकर आएंगे और जिसमें हम आपको बताएंगे कि इस keyboard में इस keyboard को attach करने के बाद जब tap Samsung DEX mode में आप use करते हैं तो इसको productively आप कैसे use कर सकते हैं तो दोस्तों अब अगर इसके stylus के बारे में बात करें तो यह भी एक multi functional stylus है जो drawing sketches या notes ले निकले काम तो आता ही है लेकिन इसका बटन है इससे भी आप काफी चीज़े कंड्रोल कर सकते हैं tap पर तो जैसा कि मैं for example अगर दिखाना चाहूं तो हम सबसे पहले जाएंगे गैलरी में और अगर हमें photos को previous या next करना है तो आप इस button का use कर सकते हैं तो मैं आपको दिखाता अगर्स और function हम आपको एक नए वीडियो में बताएंगे जब हम keyboard cover के लिए इसका वीडियो बनाएंगे तो चलिए दोस्तों इसका आप video quality और audio quality टेस्ट भी कर लेते हैं चलिए मैं एक video play करता हूं इसमें और volume मैं full कर देता हूं इसका कर दो कर दो कर देता हूं उड़ हैं जब हम इसका बहएं इसका बेर यह मज़ने ख्यक्नाड़ी कि और सक बाहरे ज़गे ऑला इसका देक वागरिall सू bueno और रहे दोस्तों लास्ट बट नोट दे लीस्ट तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग बताया था कि इस टैब में हमको 10,090 mAh का बैटरी मिल जाता है और मैंने आपको ये भी बताया था कि हमारे पास तीनों चार्जर अवेलबल है 15W का जो कि हमको मिलता है इसी के साथ बॉक्स में दूसरा चार्जर है हमारे पास 25W का जो कि हम यूज करते हैं S21 Ultra के साथ और तीसरा चार्जर हमको मिल जाता है 45W का जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि टैब S7 प्लस 45W चार्जिंग सपोर्ट करता है तो हमने ये एक्स्ट्रा चार्जर 45W का मंगाया था इसके लिए और हमने तीनों के साथ इसका टेस्ट किया और आप इसके स्टेट्स देख पाएंगे स्क्रीन पर I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे ही अच्छे अच्छे और informative वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और साथ साथ शेयर करें स्टे टून पीस